हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन फाइव का थर्ड पार्ट है, क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 2.4 से लिया गया है। तो video तक, video को अंत तक देखिएगा और बताइएगा कि video आपको कैसा लगा, ताकि आपको अच्छे से समझ में भी आए अगर आप video को अंत तक देखेंगे। यहाँ पे बोला है कि factorise करना है हमें x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty. अब ये एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है, पावर थ्री है, हाईएस्ट पावर थ्री है, तो फैक्टर भी थ्री आएंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, पहले जो एक फैक्टर होगा वो फैक्टर थ्योरम से फाइंड करना होगा। अब आप इस ट्वेंटी को देखिए, ये वाला जो लास्ट में कांस्टेंट टर्म होता है इसको आप देखिए, ये किस किस नंबर से डिवाइड हो सकता है ट्वेंटी। तो देखो ये जो डिवाइड हो सकता है, एक तो देखो हमारा वन से डिवाइड हो सकता है, टू से, फोर से, फाइव से, टेन से, ट्वेंटी से, इससे डिवाइड हो सकता है, ये इसके फैक्टर हो सकते हैं। तो फैक्टर थ्योरम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे plus minus one, plus minus two, plus minus four, plus minus five, plus minus ten और प्लस माइनस ट्वेंटी से ये क्या हो सकता है, factorise हो सकता है, पॉसिबल है इस इक्वेशन की। ये क्या है, ये पॉसिबल फैक्टर है, हंड्रेड परसेंट नहीं, पॉसिबल फैक्टर हो सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इनको रख करके चेक करेंगे कि इसका आंसर किस पे जीरो आएगा। तो यहां पर देखो solution, the possible factor of possible factor of P x are plus minus one, plus minus two, plus minus four, plus minus five, <clears throat> plus minus ten, plus minus twenty. Then अब देखो, अब हम करेंगे क्या, अब हम सबसे पहले प्लस वन लेके ट्राई करेंगे। क्या लेके ट्राई करेंगे, प्लस वन। तो P under bracket one is equal to, देखो जहां पर एक्स है वहां पर आपको वन पुट करना है, तो वन का होल क्यूब प्लस थर्टीन, वन का whole square plus thirty two into one plus twenty, ठीक है। तो अब आप देखो वन का होल क्यूब कितना आएगा, वन, और थर्टीन का होल स्क्वायर कितना आएगा, सॉरी वन का होल स्क्वायर वन आएगा, तो थर्टीन वन जा thirteen plus thirty two plus twenty. अब इन सबको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, देखो ट्वेंटी प्लस थर्टी फिफ्टी टू और प्लस थर्टीन सिक्सटी फाइव और प्लस वन सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तीस बीस पचास दस साठ, अब ध्यान से देखना, आपने इतना कर लिया, ये ज़ीरो नहीं हुआ, मतलब ये इसका फैक्टर नहीं है, लेकिन आप पहले ही कैसे जानोगे बिना रखे? तो अगर आप प्लस वन इस इक्वेशन में रखोगे तो देखो सभी क्या हो रहे हैं, सभी प्लस हो रहे हैं ना, कहीं पे माइनस साइन नहीं आया है, इसका मतलब प्लस रखने पर वो ज़ीरो नहीं आएगा। यहाँ पे आप प्लस रखोगे तो एडिशन करने पे कुछ ना कुछ वैल्यू आ रही है ना, तो अगर यहाँ पर सभी भी प्लस प्लस साइन आए हो तो पॉसिबिलिटी है कि प्लस रखने पर आंसर नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम अब माइनस रख के चेक करेंगे क्योंकि प्लस वन पे आंसर नहीं आ रहा है। तो इसको हम रफ, ज़्यादातर इसको रफ वर्क करना चाहिए, आप फेयर भी करोगे तो दिक्कत नहीं होगा, लेकिन बहुत बड़ा हो जाएगा। तो अब हम कितना रख के चेक करेंगे, अब हम माइनस वन रख के चेक करेंगे। तो माइनस वन का whole cube plus thirteen a minus one whole square और plus thirty two under bracket minus one और प्लस ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे कि one raise to the power cube है, क्यूब एक ऑड नंबर है, जो इसका पावर थ्री है वो एक ऑड नंबर है। तो जब वन का क्यूब करेंगे माइनस वन का तो आंसर माइनस वन आएगा। यहाँ पर क्या है देखो, माइनस वन का होल स्क्वायर है, इसका मतलब यह है कि पावर इवन है। तो जब हम वन का होल स्क्वायर करेंगे माइनस वन का तो हमारे पास वन आएगा प्लस थर्टी टू। अब देखो यहाँ पर क्या है कि कोई भी पावर नहीं है तो इसको डायरेक्ट हमें मल्टीप्लाई करना है। तो प्लस इंटू माइनस कितना होगा, माइनस थर्टी टू वन जा थर्टी टू और प्लस ट्वेंटी। अब इसको थोड़ा देखो, minus one plus thirty thirteen one जा थर्टीन, यानी कि plus thirteen minus thirty two और प्लस ट्वेंटी। अब देखो इस माइनस को इस माइनस को एक साथ ऐड कर लीजिए, तो ये माइनस थर्टी टू और minus one minus thirty three हो जाएगा। इस प्लस को इस प्लस को एक साथ ऐड कर लीजिए तो twenty plus thirteen thirty three हो जाएगा। तो thirty three minus thirty three कितना हो जाएगा, जीरो। अब वो हम यहीं पे लिख देंगे कितना, जीरो। मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में भी बताया है कि ये आप रफ कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं इसको हटा देता हूँ, आप चाहो तो लिख लो। अभी जीरो हो गया, तो जीरो होने का मतलब ये है कि माइनस वन एक फैक्टर होगा। तो जब माइनस वन एक फैक्टर होगा तो बोलेंगे सो यक्स, ये देखो यहाँ अगर माइनस वन है तो साइन बदल करके लिखेंगे plus one, x plus one is a factor. किसका factor, factor of P x. अब यहाँ पर एक बात समझो, अब बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में क्वेश्चन घूम रहा होगा, सर हमने लिया तो था x is equal to minus one, तो ये एक्स प्लस वन कैसे आ गया? देखो ये इज इक्वल टू है, ये लेफ्ट हैंड साइड है और ये राइट हैंड साइड है। जब इधर से कोई भी माइनस साइन इधर आएगा तो वो इधर आके प्लस वन हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो, और यही होता है आपका जी एक्स। तो यहाँ पर इधर आने की वजह से प्लस हो गया। तो आपको सीधे याद रखना है कि साइन बदल करके लिख देंगे।
तो फिर क्या करेंगे, now we divide P x by x plus one. अब देखो इस एक्स प्लस वन से इस इक्वेशन में हम डिवाइड करेंगे, तो x plus one x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty. तो अभी के लिए क्या होगा, देखो अब डिवीजन कैसे करते हैं। ये होता है हमारा डिविडेंड, इसका फर्स्ट टर्म में, ये होता है हमारा डिवाइजर, इसके फर्स्ट टर्म से डिवाइड करते हैं। मतलब एक्स क्यूब में हम एक्स से डिवाइड कर देंगे। देखो इसके पहले टर्म में इसके पहले टर्म से डिवाइड करते हैं, यही प्रोसेस हम बार बार करते रहेंगे। तो ये x raise to the power one है, वन से वन कट जाएगा तो कितना बचेगा, बचेगा एक्स स्क्वायर, है ना। एक्स क्यूब में से एक एक्स माइनस हो जाएगा तो आपके पास बचेगा एक्स स्क्वायर, और इसी एक्स स्क्वायर से इस डिवाइजर में आपको मल्टीप्लाई कराना है। तो डिवाइजर कितना है, एक्स प्लस वन में मल्टीप्लाई करोगे इससे ये हमारा क्वोशिएंट सेक्शन बन जाएगा। तो इसको हम यहाँ पे राइट कर देते हैं क्वोशिएंट के प्लेस पर एक्स स्क्वायर, तो एक्स क्यूब हो जाएगा और प्लस एक्स स्क्वायर बन जाए एक्स स्क्वायर। तो हम इसको राइट कर लेंगे यहाँ पर x cube plus x square, ठीक है। साइन बदल जाएंगे, ये हो जाएगा माइनस और ये भी हो जाएगा माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। थर्टीन बड़ा है तो थर्टीन माइनस वन एक्स करेंगे तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो जाएगा, साइन प्लस का आएगा, प्लस थर्टी टू एक्स यहाँ पे राइट कर लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे देखो, अब हम इसमें इससे डिवाइड करेंगे, इससे, है ना, यानी कि इस डिविडेंड में इस डिवाइजर के पहले पहले टर्म से डिवाइड करेंगे। तो चलो कर लेते हैं, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर अपान एक्स, एक एक्स की पावर कट जाएगा तो बचेगा ट्वेल्व एक्स, मतलब हमें ये हमारा क्वोशिएंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्वोशिएंट, वो यहाँ पे राइट कर लेंगे प्लस ट्वेल्व एक्स। इस ट्वेल्व एक्स से इसमें हमें मल्टीप्लाई कराना है, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस वन, यानी कि ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, और फिर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व एक्स बन जाए ट्वेल्व एक्स। तो अब हम इसको राइट कर देंगे twelve x square plus twelve x, sign बदल जाएंगे, ये प्लस था माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस था माइनस हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। साइन थर्टी टू का बड़ा है, सॉरी नंबर थर्टी टू बड़ा है तो साइन थर्टी टू का यानी कि पॉजिटिव आएगा, ट्वेल्व माइनस हो जाएगा तो ट्वेंटी एक्स, कितना ट्वेंटी एक्स। अगला राइट कर लेंगे प्लस ट्वेंटी। अब फिर से आप देखिए क्या करेंगे हम, देखो अब हमारे पास जो है ये है पहला टर्म और ये है पहला टर्म, ठीक है। इस टर्म में इससे डिवाइड कर देंगे, ट्वेंटी एक्स में एक्स से डिवाइड कर देंगे तो एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, आएगा कितना ट्वेंटी, यही ट्वेंटी हमारा क्वोशिएंट बन जाएगा यहाँ पर प्लस ट्वेंटी, और इसी ट्वेंटी में हम एक्स प्लस वन में मल्टीप्लाई करा देंगे। ये हमारा एक्स प्लस वन है, ये क्वोशिएंट आप मल्टीप्लाई करा दीजिए तो ये बन जाएगा ट्वेंटी एक्स और प्लस ट्वेंटी। ये आप यहाँ पे राइट कर दीजिए ट्वेंटी एक्स प्लस ट्वेंटी। अभी देखो ये इसका साइन सबका चेंज होगा, जो ये प्लस है माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस है माइनस हो जाएगा, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, हो जाएगा हमारा आंसर जीरो। यानी कि जिस स्टेप में हमारा रिमाइंडर जीरो होता है, ठीक है, उसी स्टेप में जो कोशिएंट होगा हम उसको ले लेंगे। नाउ factorise the quotient. अब देखो ये हमारा कोशिएंट है ना, x square plus twelve x plus twenty, इसको हमें factorise करना है, ठीक है। X square plus twelve x plus twenty, ठीक। तो आप देखो ये जो ट्वेंटी है ना, ट्वेंटी, इसके जो फैक्टर बनेंगे वो टेन टू जा बनेंगे, कितना, टेन टू जा twenty, ten plus two twelve. तो यहाँ पे राइट कर लेंगे x square plus ten plus two x plus twenty. देखो कैसे बनेंगे, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन प्लस टू ट्वेल्व। तो आगे इसको हम जब factorise करेंगे तो x square plus ten x plus two x plus twenty, ठीक है। अब मैं थोड़ा आगे लिख देता हूँ, आप यहाँ तक राइट कर लीजिए। तो यहाँ से देखो, यहाँ से हम एक्स कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से हम एक्स कॉमन ले सकते हैं, तो क्या आ जाएगा हमारे पास, एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस टेन आ जाएगा। और यहाँ से हम देखो टू कॉमन ले सकते हैं, तो प्लस टू कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ से आ जाएगा एक्स प्लस टू टेन जा ट्वेंटी, ठीक है, कितना आ जाएगा, एक्स प्लस टू टेन जा ट्वेंटी आ जाएगा। तो अब हमारे पास ये वाला टर्म, ये वाला टर्म कॉमन है, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस टेन और इधर आ जाएगा एक्स प्लस टू, ठीक है। तो देखो एक फैक्टर, दूसरा फैक्टर और एक फैक्टर यहाँ पर, ये तीन फैक्टर हमें मिल गए। अब इनको हम रखेंगे। So by using रिमाइंडर थ्योरम। देखो रिमाइंडर थ्योरम क्या होता है, P x is equal to G x into Q x plus R x. P x जो होता है वो पॉलिनोमियल होता है, जी एक्स जो होता है वो डिवाइजर होता है, क्यू एक्स जो होता है वो कोशिएंट होता है, आर एक्स जो होता है वो रिमाइंडर होता है। तो पी एक्स पॉलिनोमियल हमारा यहाँ पर है, कितना है, x cube plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty. अब डिवाइजर जो यानी कि जी एक्स है वो डिवाइजर यहाँ पर है, कितना है, एक्स प्लस वन। अब अगर क्वाशिएंट की बात करें तो देखो क्वोशिएंट ये रहा और इसको जब।